यूपी की हमीरपूर जिले में समाजवादी पार्टी के नवनियुक्त जिलाध्यक्ष का पार्टी पदाधिकारियों ने गर्म जोशी से माला पहना कर जोरदार स्वागत किया नवनियोक्त जिलाद्यक्ष ने पार्टी कारेकरताओं की मासिक बैठक लेकर निकाय चुनाव मैतेजी से जुटकर जिले की निकाय की सातों सीटों को जीतने का दावा किया पार्टी ने इदरिश खान को जिलाद्धेक्ष बनाया वही पूर्व जिलाद्धेक्ष राज बहादूर पाल को लोकसवा प्रभारी बना कर 2024 के तयारी भी शुरू कर दी हमीरपुर जले में समाजवादी पार्टी कारिकरताओं में नव नियुक्ती जिलाद्यक्ष इदरिश खान के बनने से खुशी की लहर दोड गई है कारिकरताओं का जमावड़ा पार्टी का रहला में लगना शुरू हो गया आपको बता दें कि इदरिश खान को जिलाद्यक्ष बना कर पार्टी ने उन्हें दोबारा जिम्मेदारी दी है जिलाद्यक्ष ने कारेकरताओं से निकायत चुनाव में सातों सीटों को जीतने की अपील की वहीं 2024 के लिए बूत कमेटी तयार करते हुए तेजी से जुट जाने पर जोर दिया देखे समाजवादी पार्टी जनूम में काम करने वाली पार्टी है और सबसे पहला हमारा लक्ष यह है कि पूरी ताकत के साथ हमीर बुजनमत के साथ और सीटों पर निकायत चुनाओ साजवादी पार्टी दमखं़ से ले रहेगी कारकरताओं तयार है पूरी तरह से हमारा पहला लक्ष यह है कि लोक्साब दोवाजार चुरा 24 का इस सेमी फाइल है साथ के साथ है कोजने सामय फात्य करनाओ हर ए4 थोरी तरह कंभी तैयरी है हमारी पार्टी के सम्माल देना प्रेकार प्तादी गार सकतर पूरी तरह से यह हम लोग इस पर लिए और निश्च्छ जीते हो